मुझा आथ की तनी है मारा जी गुरू जी की 50 के वेश्टे करीब तो होगी जी अच्छाप पचास के करीब वैसे लग भी नहीं रही मारा जी कभी बोजन नहीं गरते जी शिरफ चाय चिलम चाय और पाणी करती है प्रूट भी निए कोई दूद निए कोई और कुछ निए चाय और पाणी ही बस इस वीडियो में के माराजी जो है साइन साना जी पर्मानेंट या फिर जब दक तपस्या है तब तक पर्मानेंट जी पर्मानेंट जी मैंने कभी बोजन करते हुए कभी अन फल फरूट कभी कुछ निए चाय और चिलम अर्याना एक जारार देखनाले सारे बाण माया नरामराम मैं हूँ दिनेश कुमार और फिलाल मैं बगोती पुर गाओं मैं मौझूद हूँ यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरे पिछे आप को दिखाई दे रहे हूंगे बाबा जी जो है तपस्या करने लग रहे हैं और कितने दूने जो लगे हुए हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा एक डो तीन च्यार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा ग्यारा दूने लग रहे हैं बैँ ग्यारा दूनों के बीच में बैठ कै और बरी दो फैरी में फिलाल जो है राइट बारा बज और देख रहे हैं आप बाबाजी किस तरह से ग्यारा दूनों के बीच में बैठके तपश्या करने लग रहे हैं और क्या मतलब जो है मनसाले के तपश्या करें वो भी जो हम एक बार जानने की कोशिस करेंगे पहले में एक बार आपको यह तस्वीरे दिखा दूँ आप देख जो आपको करवा रहा हूं आप देखिए बाबा जी है जो जिनका नाम साइन सानात जी बताया गया है साइन सानात जी जो है बाबा जी का नाम जो है बताया गया है मैं एक बार जो है आपको दिखा दूँ उदर से दिखाऊंगा आपको यह तस्वीरे में यह देखिए आप बाबा साइनसा नात जी तप करने लग रहे हैं ग्यारा दूनों के बीच में बरीदो फैरी में बैटके तपस्या कर रहे हैं बाबा जी थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे जो बगत हैं उनसे भी एक बार अम बात करेंगे उनसे जानेंगे के बाबा जी जो तपस्या कर रहे हैं वो क्या मन्सा लेके किस कारिये की सिद्धी के लिए जो है तपस्या की जारी है जैसिराम जी खाटू शाम के मंदिर के निर्मान दिन की है तू यहाँ तपस्या की जारी है बाबा झी कितने दिन से आप यह dat associate cervical west काने ट्वान 🎵 कितने दिनों गें दो साली सब्सक्त लमख़ाने को डिलासं इसमें पूरी यह लगा लूझो मंत तो पूरे हुआ म्ख़ी है और यह अपने खाटू श्याम जी के उनिक है नाम से अपनी तपश्या करते ही है हर साल तपश्या की जाती है और 11 धुनों की तपश्या ही होती है उसमें 11 धुनों बे 11 उपलों के साथ शुरुआत होती है 108 उपलों तक एक धुने पर पहुत जाते हैं तो शुरुवात हुई है कि यारा दूने से शुरुवात की है कितने दूने तक चैने जिन में उपलों की संख्या बढ़ जाती 108 तक पहुंच जाती लास्ट दिन तक अब एक दूने में कितने उपले हैं और टोटल ग्यारा दूने तक चैने 108 हो जाएगी लास्ट दिन तक दिन तक और दो बढ़ा देते हैं अच्छे चाहर साल करते हैं बाबाजी हर साल जेट के महीने में अभी तो जेट का महीना नहीं लगया है पहले ही सुरू कर दी कि अब की बार पहले शुरू कि लिए बाहर फिर आगे और देरे बनाए हैं उनकी पूरी करवानी होती है जैसे इनके सीसे भी तब करते हैं परकार से उनकी फूरी करवानी पड़ेगी एक दो तिन पहले एक इंगे सीसे कल आए एक्ट कितनी है मारा जी पुरु जी पुरु जी और पचास के फेर में पिर चाह सके करीब वैसे लग नहीं रही मारा जीयोंगी सब्सक्राइब करते हैं कोई दूद नहीं कोई और कुछ निए जो है अनोखी बात जो लगी है इसलिए जो है इस वीडियो में के माराजी जो है साइनसानाद जी जो आप देख रहे हैं मेरे पिछे आप को दिखाएगी अनहीं बिच में ऑगत यह लें पार्णी ही लोगे बाणारी बपार्मानेंट कोपर भूत देन इनके मैं कभीू बोजन करते परशाद ने बताई है के माराजी अनन नहीं खाते और ना कोई फल फरूत वेगरा कुछ बीनी ड्राइफ रूत वेगरा सिर्फ चाय और पाणी के सहरे ही जो है बाबा साइन्स अनाच जी अपना जीवन वैतित करते हैं आप मेरे पिछे देख रहे हैं ये तस्वीर है ये खाटू स्याम जी का जो मंदिर का निर्मान कारिया जो चल्या हुआ है आप देखे ये पिलर जो बने हुए हैं मेरे पिछे आप देख रहे हैं पिलर और ये इस साइड भी देखे आप ये पिलर जो लगा दिये गए हैं और दिरे दिरे जो है निर्मान कारिया जो है वो चल्या हुआ है पर वगत आते हैं यह तो अपनी बगती में रहेते कब से है यह मंदिर डेरा यहां पर दो साल से होगा निया जी पहले कुछ नहीं था बाबा जी पैतरी गाओं तो बगोति पुर से हैं अच्छा इसी गाओं में जनम हुआ है बाबा जी पैतरी गाओं यही है पहले मेरे गुरु जी पुशकर के एक्स पुजारी भी रहे हैं और अलग-अलग कई डेर स्थापित किया जन्यों बाबा जी तो वहीं वीडियो को आप ज्यादा ज्यादा सेर करना क्योंकि यह जो है अपना सनातन धर्म है सनातन धर्म प्रेमियों से भी मैं कूँगा के वीडियो से ज्यादा ज्यादा वीडियो को सेर करना और अब जो है यह कर्मी का जो मोसम जो आगया के जेट का महिना आएगा इस तरह के नजारे जो है जो साथों की तपस्याएं है वो हर जंग है जो है देखने को मिलेंगी जिस भी तरफ हम जाएंगे उसी तरफ जो है कहीं ना कहीं साथ दूइस तरह से तपस्या करते हुए जो है वो मिल ही जाते हैं जेट के महिने में और इस चीज़ की जो है शुरुवात हो चुकी है बाबा सानसानाज जी ने शुरुवात कर दी है बगोतिपुर गाओं में 11 दूनों से जो है इनोंने करना और भी साथ उसंतों से हम आपको मिलवाएंगे तब तक के लिए मैं लेता हूं इजाजत हरियाना एक जाराट के लिए मैं दिन इसकुमार जै हिंजे हरियाना